तो है गाइस, मैं हूं sKSama और आज हम सॉल्व करेंगे Geeks For Geeks problem of the day third June 2021 का क्वेश्चन Rotate Array. ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है आप आके सब यहाँ से पढ़िएगा ज़रूर, ठीक है, खुद से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये क्वेश्चन एक बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है इसमें। क्वेश्चन में क्या दिया ये जानते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन में दिया है कि गिवन एन अनसॉर्टेड एरे, ठीक है, A R R of size N, एक एरे दिया हुआ है जिसका साइज एन है, हमें उसे रोटेट करना है by D elements in counter clockwise direction. ठीक है, मतलब ये मान लो हमारा एक एरे है, ठीक है, इसमें है A B C D E, ठीक है, इसे हमें काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट करना है। काउंटर क्लॉकवाइज में क्या होता है कि जो पहला एलिमेंट रहता है ये पीछे जाके बैठ जाता है, ठीक है। तो मान लो अगर दो बार रोटेट करना रहा है इसका, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा जो नया एरे बनेगा वो बन जाएगा बी सी डी ई और यहाँ पे ए। तो ये पहला बार रोटेट होने पे ये एरे आएगा, ठीक है। फिर सेकंड टाइम रोटेट करने पे क्या आएगा कि ये एलिमेंट यहाँ पे आके बैठ जाएगा, तो ये क्या होगा कि C D E A B, ठीक है। तो ये दो बार रोटेट होने पे ऐसा आएगा। तो एग्जाम्पल भी देखो क्या है, n equal to five, d equal to two, ठीक है। तो ये वन टू थ्री फोर फाइव को हमें रोटेट करना दो बार, तो पहला बार रोटेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये वन पीछे चल जाएगा, टू थ्री फोर फाइव हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड टाइम रोटेट करने पे क्या आएगा कि टू भी पीछे चल जाएगा, थ्री फोर फाइव यहाँ आ गया, वन और टू ये पीछे चल गए, ठीक है। तो ये ऐसे काम करेगा ये दो बार रोटेट होने पे। तो ये क्वेश्चन तो आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो भैया अब हम क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करें, तो देखो यार, आपको ये हमारा इनिशियल एरे है, ठीक है। आप एक काम क्या कर सकते हो कि हम एक और एरे बना दो, ठीक है। उसमें क्या करो कि हम क्या करते हैं बेसिकली, आपने अगर देखा होगा तो जैसे कि दो बार अगर हमें रोटेट करना है, एरे को दो बार रोटेट किए हैं, तो ए बी जो है दो आगे से दो एलिमेंट वो पीछे जाके बैठ जा रहे हैं, ठीक है, और ये सारे आगे आ जा रहे हैं, यही ना हो रहा है दो बार रोटेट होने पे कि देखो आगे के दो एलिमेंट पीछे चल गए, बाकी सब यहाँ आगे आ गए, ठीक है। तो एक अप्रोच में आप क्या कर सकते हो कि मान लो इसे हमें एक्स टाइम रोटेट करना है, ठीक है, ये हमारा इनिशियल एरे है, इसे हमें एक्स टाइम रोटेट करना है। तो हम क्या कर सकते हैं कि आगे से एक्स एलिमेंट को सेलेक्ट करें, ठीक है, इसको भी रखें, बाद में क्या करें कि यहाँ से हम आइटरेट करना चालू करें, ठीक है, यहाँ से आइटरेट करना चालू करें और इन सारे एलिमेंट को हम यहाँ लाके रख दें, ठीक है, इसमें इसमें ऐसे करके, ठीक है, मतलब पहला एलिमेंट जो यहाँ था मान लो ये ऐसे होगा, ठीक है, A B C D E F, ठीक है, ये ऐसे रहेगा। इसको मान लो हमें दो बार रोटेट करना है, तो ए बी को हम छोड़ दिए, अभी सी से चालू करेंगे, सी डी यहाँ लिया, ई एफ आ गया। अब ये खत्म होने के बाद अब यहाँ से वापस हम चालू करेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे कि ए और बी यहाँ रख देंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा इनिशियल एरे था ये हमारा दो बार रोटेट हो गया, हमारा ये फाइनल आंसर आ गया, ठीक है।
तो ये जो हमारा अप्रोच था इसमें दिक्कत कुछ नहीं है, आपका आंसर जो है वो करेक्ट आया है, ठीक है। लेकिन हमें क्वेश्चन में बोला है कि एक्सपेक्टेड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपका ओ ऑफ एन रखो और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आपका ओ ऑफ वन रखो, ठीक है। तो यहाँ देखो तो हमने क्या किया है कि एरे जो एन साइज़ का है इस पर हमने एक ही बार आइटरेट किया है, पहले इधर आइटरेट किया और फिर ये हिस्सा में आइटरेट किया, ठीक है। तो ये तो ओ ऑफ एन तो रहेगा, लेकिन हमने यहाँ पे एक ये जो एक नया एरे बना लिया है, ठीक है, ये तो एक नया हमने एरे बनाया, तो इस वजह से क्या होगा कि हमारा space complexity O of N हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमें रखना कितना है, हमें रखना है ओ ऑफ वन, ठीक है। तो भैया ये अब करे कैसे, तो देखो यार इसको करने के लिए आपको एक पैटर्न नोटिस करना था, वो क्या था, ये देखो, ये मान लो हमारा एरे हो गया, ठीक है, तो ए बी सी डी ई, ठीक है। अगर दो बार रोटेट होने पे क्या हो रहा है, दो बार रोटेट होने पे ये हो जा रहा है हमारा कि आ, पहले सी डी ई इधर आ गया, ठीक है, और ए बी इधर आ रहा है, तो ये तो करना है। तो एक चीज़ अगर आप नोटिस करेंगे तो अगर ये एरे को हम पूरा का पूरा रोटेट कर रहे हैं, ठीक है, अगर ये हम एरे को पूरा का पूरा रोटेट कर रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा कि E D C B A, ठीक है, पूरा का पूरा रोटेट करने पे ये आ रहा है। तो एक चीज़ आप देखो कि हमें ए बी को आगे ले जाना था, ठीक है, इधर ले जाना था इस तरफ, तो ए बी तो भैया आगे आ गए हैं, लेकिन ये उल्टा है, ये रिवर्स में है। और इन सबको सी डी ई को, ठीक है, ये सी डी ई को हमें इधर लेके जाना था, तो ये सी डी ई भी इधर आ चुका है, लेकिन ये भी उल्टा है। तो अगर हम अब ये दोनों पार्ट को हम अलग अलग करके रिवर्स कर दें तो भैया क्या ये काम कर जाएगा? अगर देखो क्या होता है, ये हमारा एरे हो गया, ठीक है, इस पार्ट को पहले रिवर्स करेंगे, कौन सा पार्ट, ये पार्ट को, ये पार्ट को रिवर्स करेंगे, उसके बाद ये पार्ट को रिवर्स करेंगे। तो इसको रिवर्स करने से क्या होगा, सी डी ई, इसको रिवर्स करने से क्या होगा, ये पार्ट अलग से रिवर्स कर रहे हैं, ठीक है, ये पार्ट अलग से हो रहा है, तो इसको रिवर्स करने से हो रहा है हमारा ए बी। तो आप देखिए हमारा फाइनल आंसर आ गया है, ये हमारा फाइनल आंसर था C D E A B, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया, ठीक है। देखा कितना सिंपल सा था। तो यही करना था, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप इतना समझो कि देखो जैसे यहाँ पे दो बार रोटेट करना था तो हमें सिर्फ दो एलिमेंट को उठाया है और वहाँ पीछे रख दिया है, ठीक है, तो हमारा आउटपुट यही हुआ है। हमें यहाँ पे तीन बार रोटेट करना है तो क्या हो रहा है कि हम तीन एलिमेंट को सेलेक्ट करेंगे और इसको उठा के पीछे रख देंगे, तो आउटपुट देखो ये हो जाएगा, यहाँ से एट से लेके ट्वेंटी तक है यहाँ पे, तो एट से लेके ट्वेंटी तक यहाँ हो गया। और तीन बार रोटेट करना था, ये तीन एलिमेंट को हम उठा के सिर्फ पीछे रख दिए, ठीक है। इतना समझो आप समझ जाओगे। हमने क्या किया, सबसे पहले ये हमारा इनिशियल एरे था, ठीक है, ये हमारा इनिशियल एरे था, हमने इसको पहला बार रिवर्स किया, ठीक है, पहले इसको रिवर्स किया, रिवर्स करने पे ऐसा आया। अब जहाँ से रिवर्स करना है, मतलब इसे हमें कितना टाइम्स रिवर्स करना है, डी टाइम्स हमें रिवर्स करना है, ठीक है। तो पीछे से डी, ठीक है, पीछे से डी एलिमेंट को हम काट के अलग कर देंगे, यहाँ से मतलब एक बैरियर बना देंगे, और एन माइनस डी एलिमेंट को हम पहले यहाँ रिवर्स करेंगे और फिर इधर एन माइनस डी के बाद जितना एलिमेंट है, यानी कि लास्ट का जो डी एलिमेंट है उसको हम अलग से रिवर्स करेंगे, ठीक है। तो ये ऐसे काम करके हो जाएगा, हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यही करना था, बहुत सिंपल सा था। इसका कोड देखना तो आइए मैं कोड दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपको जैसे DSA वगैरह सीखना है और इसके लिए अगर कोर्स लेना चाहते हैं तो आप ये GFG का कोर्स चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आप SKSama GFG coupon use कीजिएगा तो आपका फ्लैट टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसमें आपको इंटर्नशिप का भी मौका मिलता है इस कोर्स कंप्लीशन के बाद, ठीक है। इसमें सब कुछ आपको है, मैथ से लेके बिट मैजिक, रिकर्शन, ठीक है, सर्चिंग, सॉर्टिंग, यहाँ लास्ट में बैक ट्रैकिंग, ग्राफ, सब कुछ आपको ए टू जेड मिल जाएगा इसमें कंटेंट, ठीक है। और ये टू फोर नाइन नाइन का SKSama GFG use कीजिएगा, आपका फ्लैट टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ होगा, फिफ्टी पहले से एक्स्ट्रा टेन परसेंट और ऑफ होगा, ठीक है। और भी बहुत सारे कोर्सेज है, ये लाइव कोर्सेज है, इसमें आपको जैसे सी पी सीखना हो, जावा बैकएंड या फुल स्टैक सीखना हो, या मशीन लर्निंग हो या एफ डी हो, आप सब चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इधर ये सारे कोर्स ऑनलाइन कोर्स रहेंगे, ये इसमें प्री रिकॉर्डेड वीडियो रहता है, लाइव कोर्स में आपको लाइव पढ़ाया जाता है, ठीक है, रियल टाइम में। आप चेक कर सकते हैं, बहुत सारे कोर्स है, चाहे आपको इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना हो या फिर कोई टेस्ट सीरीज ही क्यों ना लेना हो, SKSama GFG हर कोर्स पे आपका एप्लीकेबल है। फ्लैट एक्स्ट्रा टेन परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा, ठीक है, नो अप टू मैक्सिमम आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो देखो भाई ये रहा इसका कोड, ठीक है, एकदम छोटा सा सिंपल सा, कुछ नहीं करना है। हम सी प्लस प्लस में कर रहे हैं और सी प्लस प्लस में एरे रिवर्स करने के लिए एक प्री डिफाइंड फंक्शन रहता है रिवर्स करके, ठीक है। इसमें आप सिर्फ एरे का जो स्टार्टिंग इंडेक्स है वो डालते हैं और इसका एंडिंग इंडेक्स जो है वो डालेंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग इंडेक्स यहाँ पे हम ए आर आर डाल दे रहे हैं, मतलब एरे का स्टार्टिंग से, और एंडिंग इंडेक्स है ए आर आर प्लस एन, ठीक है, मतलब एन इसका जो एन जो एन नंबर्स, ठीक है, स्टार्टिंग से एन नंबर्स, तो ये इसका मतलब होगा। तो सबसे पहले क्या कर रहे हैं कि हम पूरा का पूरा एरे को रिवर्स कर रहे हैं, हम यही किए थे। उसके बाद हम स्टार्टिंग से लेके जो पहला पार्ट था, ठीक है, यहाँ पे जो मैंने बताया था कि हम पहला पार्ट को रिवर्स कर रहे थे, ये जो पार्ट था ना, ये एन माइनस डी पार्ट, तो वही चीज़ है। तो A R R plus N minus D, ठीक है, तो लास्ट से डी एलिमेंट को छोड़ के हम रिवर्स कर रहे हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि फिर यहाँ रिवर्स कर रहे हैं, ये क्या कर रहा है कि A R R N minus D से लेके A R R plus N तक, ठीक है, मतलब ये जो लास्ट वाला हिस्सा था, ये हिस्सा है ना, इसको हम रिवर्स कर दे रहे हैं। तो यही चीज़ हो रहा है यहाँ पे, एकदम सिंपल सा छोटा सा कुछ नहीं है, तीन लाइन का आपको कोड है, सी प्लस प्लस में पहले से होता है रिवर्स करने का एक फंक्शन बनाया हुआ है इसीलिए, ठीक है, तो यही था। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो ये फंक्शन का होता है वो ओ ऑफ एन होता है, यानी कि एरे का जो साइज रहता है। तो हम यहाँ पे पूरा पूरा एरे को रिवर्स कर रहे हैं तो ओ ऑफ एन हो गया, ठीक है। ये हम दो बार करके पूरा एरे को रिवर्स कर रहे हैं तो ये एक ओ ऑफ एन हो गया। तो टोटल अगर मिलाएंगे तो ओ ऑफ टू एन हो जाएगा, यानी कि उसको हम ओ ऑफ एन भी बोल सकते हैं। तो यहाँ देखिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारा ओ ऑफ एन ही रहा और इसमें कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लगता ये फंक्शन में, तो ये हमारा हो गया ओ ऑफ वन, ठीक है। तो ये हमारा इसके अंदर है, फुलफिल कर रहा है, तो यही चीज़ है।
तो आज के वीडियो में तो इतना ही, तब तक धन्यवाद, ध्यान रखिए, सेफ रहें, मिलते हैं वीडियो में, बाय बाय।
Enroll now for the best in industry Data Structures and Algorithms course, DSA self-paced, with highly organized content and access to premium video lectures recorded by Mr. Sandeep Jain himself, covering all the important DSA topics, along with more than 200 plus algorithmic problems of varying difficulty, which will keep your brain always drilling deeper into concepts. And don't worry if your code lets you down sometimes. A customized hint section is always there to help. Evaluate yourself with the periodic contests and become the DSA expert these companies want. Take charge now and make DSA your biggest strength with us.